तो आज हम लोग करने वाले हैं इमेज टू होरस। सबसे इंटरेस्टिंग प्रैक्टिकल है। ये आपके सामने कोड है, बट इसके ऊपर हम लोग बाद में आते हैं। सबसे पहले हम लोगों को कंटेंट फाइल लगेगा इमेज के लिए। आप लोग यहाँ पर खुद का भी इमेज यूज़ कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में इमेज का लिंक देने से अच्छा मैं आप लोगों को इमेज कहाँ से लेना है वो दिखाता हूँ। प्रैक्टिकल डेटा साइंस गिटहब आ गए हम लोग वी के एच सी फोल्डर में। इसके अंदर हम लोगों को डी एस में जाना है, इसके अंदर डेटा। यहाँ पर हम लोगों को ऑडियो फाइल और सब कुछ मिलेगा। तो यहाँ पर एंगस डॉट जे पी जी है, देखो। तो हम लोग इस एंगस को डाउनलोड कर लेंगे। सेव इमेज टू डाउनलोड्स। और एक हिंट, अगर हम लोग इसी सेम फोल्डर के अंदर देखेंगे तो यहाँ पर पाइथन फाइल्स भी अवेलेबल है। हम लोग कर रहे हैं इमेज टू होरस और वो सेम है पिक्चर टू होरस। तो ये रहा पाइथन फाइल। कोड निकालना इंपॉर्टेंट नहीं है, कोड को समझना इंपॉर्टेंट है। हम लोगों का भी यहाँ पर एंगस को अपलोड करना पड़ेगा। फाइल्स में जाना है, यहाँ पर अपलोड, एंगस कहाँ गया, अपलोड, ओके। तो यहाँ पर अपना एंगस अपलोड हो चुका है। इसको हम लोग करेंगे कॉपी पाथ और यहाँ पर हम लोग पेस्ट कर देंगे। अगर यहाँ पर आप लोगों का खुद का इमेज है तो भी चलेगा, अपना सेल्फी निकाल के अपलोड करना, मज़ा आएगा। कॉपी पाथ और यहाँ पर पेस्ट कर देना इस तरह से। अब मैं कोड एक्सप्लेन करता हूँ फटाफट। तो ये लाइब्रेरीज इंपोर्ट करना है, ये इंपॉर्टेंट नहीं है, यहाँ से आओ। तो हमने यहाँ पर एक इनपुट वेरिएबल बनाया जिसके अंदर हमने फाइल का पाथ दिया। अब हमने और एक वेरिएबल बनाया इनपुट डेटा। इसमें हम लोगों को क्या करना है, इसमें हम लोगों को ये जो एस फाइल पाथ नेम है इसको रीड करना है और हम लोगों को उसके R G B A values explain करना है। तो देखो अब मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करता हूँ कि यहाँ पर होने क्या वाला है इस कोड में। तो ये जो एंगस का फाइल है ना, इसको हम लोग कन्वर्ट करने वाले हैं एक्सेल शीट में। तो एक इमेज कैसे बनता है आप लोगों को पता है? एक इमेज बनता है पिक्सल्स से। तो पिक्सल की इन्फॉर्मेशन अगर हम लोग ने एक्सेल फाइल में स्टोर कर दिया तो इमेज बन जाएगा। तो अभी देखो ये जो एंगस का फाइल है इसके अंदर एक पिक्सल होगा, उस एक पिक्सल का एक्स और वाई वैल्यू होगा, कोऑर्डिनेट। देखो ऐसा एक्स को मैं ड्रॉ करके दिखाता हूँ। चलो बेटा ड्रॉ ड्रॉ ड्रॉ, देखो ये एक्स और ये वाई, ठीक है। तो यहाँ पर एक पिक्सल होगा छोटा सा, जहाँ पर मैंने डॉट दिया है। इस पिक्सल का एक्स और वाई कोऑर्डिनेट पता लगाया और इस पिक्सल का अगर हमने कलर पता लगाया कि इसका ब्राइटनेस कितना है और इसका आर जी बी वैल्यू क्या है, अगर हमने इसको एक्सेल फाइल में स्टोर किया और फिर से उस एक्सेल फाइल को इमेज में कन्वर्ट किया तो इमेज बन जाएगा। तो ये इस प्रैक्टिकल का मोटो है। हम लोग एक एक करके रन करके दिखा दूँ ताकि आप लोगों को कोड समझ में आता जाए। और ये खाली उस इमेज को प्लॉट कर रहा है एक्स और वाई वैल्यू पे। देखो ये ज़ीरो, ये फोर हंड्रेड तक और ये जाता है ऐसे सिक्स हंड्रेड तक। अब मुझे बताओ कि ये इसको कहाँ से मिला फोर हंड्रेड और सिक्स हंड्रेड, बताता हूँ ना, टेंशन क्यों ले रहे हो। देखो कमांड आई, बताओ क्या डायमेंशन है इस इमेज का? 450 बाय 600 और इसमें कलर डायमेंशन क्या है? आरजीबी। तो इसीलिए हमने यहाँ पर लिया है आरजीबी और यहाँ पर आया है, अगर हमने इसको शेप को रन किया तो यहाँ पर आया है 600, 450 और 4। What is 4? R G B alpha. Alpha क्या होता है? ब्राइटनेस होता है। तो अभी हम लोग क्या करते हैं, हम लोग इसमें से एक एक वैल्यू को निकाल लेते हैं। तो हम लोगों को x को असाइन करना है ज़ीरो को, ज़ीरो मतलब ये, वन मतलब ये शेप और टू मतलब ये शेप। तो अगर हमने अभी इसको रन किया तो ये आएगा, देखो। तो अभी क्या करना है, हमने अभी इस इमेज को प्रोसेस करना है। अभी सबसे पहले फ्लैटन करना है इस इमेज को। फ्लैटन क्या करना है, देखो ये, ये एक एरे के फॉर्मेट में स्टोर्ड है, तो ये मल्टी डायमेंशनल एरे है, तो हम लोग इसको सिंगल डायमेंशनल एरे, एक ही सिंगल नंबर चाहिए हम लोगों को। अ, नहीं समझ में आया? रुको, क्या करना है, कोड समझना कैसे, ये फ्लैटन को कॉपी करो, न्यू टैब, कमांड पेस्ट, और what does flatten do in Python, ये देखो ये फ्लैटन काम करता है। समझा? इस एग्जाम्पल की तरह आप लोगों को कहाँ गया कहाँ गया, देखो ये बेस्ट एग्जाम्पल लगा था मुझे, टू थ्री फोर फाइव है। अगर हमने इसको फ्लैटन किया तो क्या आएगा, two three two three four five, same होएगा, बस मल्टी डायमेंशन को सिंगल डायमेंशन में कन्वर्ट होएगा। और यहाँ पर क्या हो रहा है पता है, यहाँ पर जो शेप टू है मतलब अपना आर जी बी ए, उसके ऊपर प्रोसेसिंग कर रहे हैं हम लोग, और एक्स और वाई हमने उससे असाइन किया। अब क्या करेंगे पता है, ये प्लस टू यहाँ पर क्यों लिखा है पता है, ये मुझे भी नहीं पता, बट अगर हमने ये प्लस टू को हटाया या फिर इसको चेंज करके प्लस वन प्लस टू भी किया तो इसमें एरर आता है। मैंने इसको बहुत ट्राई कर चुका हूँ, आप लोग भी ट्राई कर सकते हो। और अगर आप लोगों को पता चला ये प्लस टू क्या कर रहा है यहाँ पर, तो मुझे भी बता देना। इस वाले को रन करके दिखाता हूँ कि क्या आ रहा है। तो ये देखो एक एरे क्रिएट हो गया, सिंगल डायमेंशन एरे। तो इस एरे में अभी भरपूर इन्फॉर्मेशन है। तो नेक्स्ट इसमें क्या हो रहा है, नेक्स्ट इसमें कुछ नहीं है, खाली एक वेरिएबल बना रहे हैं हम लोग प्रोसेस डेटा, उसके अंदर हम लोगों को रीशेप करना है एक्स और वाई के इसमें, और उसको हम लोग खाली नाम देंगे X axis Y axis green value. अगर हमने ये हटा दिया देखो तो भी कुछ नहीं, सेम आएगा। देखो आया सेम इसमें, देखो ये और ये क्या है आप लोगों को समझ में नहीं आएगा, इसलिए ये लाइन ऑफ कोड यहाँ पर है, तो वो दिखाता है, वो खाली रीनेम कर रहा है। तो आगे अपना बस यही था प्रैक्टिकल में, एक्स एक्सिस मिल गया एक पिक्सल का, समझो ये जीरो पिक्सल है तो उसका एक्स एक्सिस मिला, वाई एक्सिस मिला, रेड ग्रीन ब्लू वैल्यू मिला और उसका अल्फा मिला। फुल ब्राइटनेस पर ये पिक्सल चालू है, 255 फुल होता है, जीरो मिनिमम होता है। तो समझ गया इमेज टू होरस। अभी कुछ नहीं, हम लोगों को खाली रोज और कॉलम्स कितने टोटल इसमें प्रिंट करना है और लास्ट में इस वाले फाइल को एक्सेल फाइल में सेव करना है, सी एस वी फाइल में। तो उसके लिए खाली ये दो लाइन ऑफ कोड, यहाँ पर फाइल आया नहीं, यहाँ पर फाइल आएगा, तो रिफ्रेश करता हूँ मैं फाइल को, तो यहाँ पर फाइल आ गया। समझ गया, ये था अपना इमेज टू होरस। तो इमेज टू होरस समझ में आ गया मस्त वाला। तो नेक्स्ट वाला है वीडियो टू होरस, उसके ऊपर क्लिक करो, उस वीडियो में मिलते हैं। Bye bye.